Welcome back everyone, स्वागत है आप सभी का आज के एपिसोड नंबर टू में, जहां हम अपने नेक्स्ट कैटेगरी के शिप container Vessel's के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हमारा episode number one bulk carrier type के शिप पर था, तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के एंड होने के बाद मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप उस वीडियो को ईजिली देख पाएंगे। एपिसोड नंबर वन में हमने जाना था कि बल्क कैरियर का यूज़ लार्ज क्वांटिटी में जो अनप्रोसेस्ड अनपैकेज्ड गुड्स रहते हैं उनके ट्रांसपोर्ट के लिए किया जाता है। इसके बिल्कुल विपरीत ऑपोजिट यानी कि उल्टा container Vessel's का यूज़ पैकेज्ड, प्रोसेस्ड और स्मॉल क्वांटिटी में जो गुड्स होते हैं उनकी सप्लाई के लिए किया जाता है। पैकेज्ड गुड्स जैसे कि कुछ फूड आइटम्स हो गए, जैसे कि चिप्स हो गए, या ऐसे प्रोसेस्ड फूड्स जो ऑलरेडी पैक्ड हो और जिन्हें रेफ्रिजरेटर में स्टोर करने की ज़रूरत ना पड़ती हो, ऐसे गुड्स सप्लाई होते हैं इस वेसल पे। या किसी ऑटोमोबाइल कंपनी के स्पेयर पार्ट्स हो सकते हैं जो किसी दूसरी कंट्री में जाकर असेंबल होने हों। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो container ships पे ट्रांसपोर्ट की जाती है। देखिए, अभी आप एक अपनी स्क्रीन पर लिस्ट देख पा रहे होंगे, ये वो सारी चीज़ें हो सकती है जो container ships पर from one port to another transport की जाती है। तो अगर आपको चाहिए तो आप ये चीज़ें नोट कर सकते हैं। अभी एक एग्ज़ाम्पल के थ्रू समझिए कि फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए इंडिया में बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग या फूड प्रोसेसिंग कंपनीज है, राइट। तो ये मोस्टली अपना माल चाइना या किसी दूसरे बाहर की कंट्रीज से इंपोर्ट कराती है। तो अगर इन्हें कुछ अपना थोड़ा सा थोड़े क्वांटिटी में अपना माल मंगाना होगा तो ये पूरा शिप तो हायर नहीं कर सकते हैं ना, क्योंकि वो उनको कॉस्ट इफेक्टिव नहीं होगा। इसी वजह से स्पेशली इन ships को डिज़ाइन किया गया है। अब जहाँ तक container Vessel's को रिकग्नाइज़ करने की बात आती है तो इसके लिए आपको किसी स्पेशल इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं है। From the name itself container, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, तो container ships पे containers लोड होते हैं। जैसे कि आपका आधार नंबर पूरे कंट्री में सबसे यूनिक होता है, उसी तरह इन containers का एक ISO certified unique identification code होता है जो यूनिक होता है, जिससे कौन सा container किस कंट्री में है और किस पर्पस के लिए उसे वहाँ भेजा गया है ये उसमें पता चल सकता है। वर्ल्ड ट्रांसपोर्ट के मामले में containers का एक बहुत बड़ा योगदान है, क्योंकि इनकी एक्सेसिबिलिटी को अगर देखा जाए तो containers सी रूट्स के थ्रू भी ट्रांसपोर्ट किए जा सकते हैं, रेल रूट्स के थ्रू भी ट्रांसपोर्ट किए जा सकते हैं और रोडवेज़ के थ्रू भी ट्रांसपोर्ट किए जा सकते हैं। वर्ल्ड का फर्स्ट बेसिक container वेसल साल सत्रह सौ सड़सठ में बन के तैयार हुआ था, जो कि एक इंग्लिश इंजीनियर जेम्स ब्रिंडली नामक व्यक्ति ने डिज़ाइन किया था।
तो आज के लिए बस इतना ही था। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने मिला हो तो इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए, और अगर आपको कुछ इस वीडियो से रिलेटेड डाउट है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे आपको मेरे आने वाले एपिसोड्स का लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपने मोबाइल पर मिल सके। तो आज के लिए बस इतना ही था। Thank you very much.